How to change keyboard colour in Redmi Note 8 Pro. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने कीबोर्ड कलर को चेंज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको कीबोर्ड कलर चेंज करना है तो आज के इस वीडियो को पूरा जरूर से देख लेना। वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से आप जो है कीबोर्ड कलर को चेंज कर सकते हैं अपने डिवाइस के अंदर पे। आसान सा प्रोसेस है, बस आपको ये वीडियो देखना है, उसके बाद पता चल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर से कर लेना। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहाँ पर कीबोर्ड ओपन कर लेना है। कीबोर्ड ओपन करने के बाद दोस्तों ये जो फोर स्क्वायर शेप है उसमें आपको क्लिक करना है। नंबर वन के ऊपर में फोर स्क्वायर शेप आप देख सकते हैं, तो उसमें क्लिक करना है और उसके बाद नीचे मोर ऑप्शन पर जाना है। उसके बाद जाना है यहाँ थीम ऑप्शन पे, ठीक है, ये है थीम का आइकॉन, तो उसमें क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारा थीम्स आपको मिल जाएगा। लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जाएंगे डिफ़ॉल्ट वाले जो कलर है उसी को चेंज करेंगे, ठीक है। थीम चेंज करने के बाद नहीं हो रहा है, यहाँ पे कलर चेंज करने की बात है। तो आपको ऊपर में वो प्रोफाइल आइकॉन पे क्लिक करना है और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इंडिगो कलर आपको मिल जाएगा और यहाँ पर ये सकुरा कलर आ, कुछ आपको दिखाई दे रहा है, तो ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको ब्लैक सेलेक्ट करना है तो ब्लैक को सेलेक्ट कर लीजिए, इस तरीके से ये काम करेगा। तो अभी आप देखेगा ये हो गया दोस्तों आपका कीबोर्ड ब्लैक इन कलर। आप दोस्तों अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं कीबोर्ड कलर को, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों यही तरीका है कीबोर्ड कलर को चेंज करने का बाय डिफ़ॉल्ट। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.